आजुई भी स्वास ची देखिए आज बमता बेनर जी भी तो यही कह रही है ना कि हम कानून के साथ है और ब्रश्टा चार के खिलाफ उनके भी जिरो टॉलरेंस की नीती है फिर ये बार-बार सब्दा पक्ष पर आरोप क्यों जुई ची आपकी आवाज नहीं आ रही है आप उसे अन्मीट कर लें अब हमारे पार्टी कुस्टा नहीं है कि हम लोग हमिशन से ही बहुते आ रहे हैं कि जो दोशी है उनके जाज होना चाहिए उनका पूस्तास होना चाहिए अगर सानुनी फक्रिया में कहीं दोशी माना जाता है को चे जरीए तो उनके किलाफ हम लोग जो करना है अप अपने दर में उकर एंगा लेकिन जुई ची पिर ममता बेनेची क्यों कहती है कि मीडिया ट्राइल हो रहा है कि मीडिया ट्राइल का आरोप क्यों आज आप लोग देखिए BGB का जो निती है सारे opposition के खिलाब हो लोग EV और CBI जैसे जास इसे वो लोग काम में लगा रहे हैं और यह जो है अगर EV और CBI का जो आप conviction rate अगर देखेंगे इन में से 922 जैन का trial हुआ है उसमें सिर्फ 25 जैन सा convicted पाया गया है तब इसको मतलब क्या है अब यह जो प्रक्रिया आप तो 25 जादा बता रही है इसमें दो और घटा लीजिए conviction rate केवल 23 है जुई जी सुनिया ना conviction rate में 23 है आप 25 में से भी और दो घटा लीजिए निकिने अब एक आकड़ा मैं भी आपके सामने रखती हूँ इस वक्त जुलाई के महिने में दिल्ली NCR मुंबई में कुल 27 जगाहों पर अलग अलग कंपनीज के ठिकानों पर छापे पड़ रहे है एडी के तो फिर वो भी आकर सड़क पर बैठ जाएं उनके मालिक और करमचारी भी बैठ जाएं कहें कि हमारे साथ ये गलत हो रहा है पॉलिटिकल पार्टी के किसी नेता पर एडी का छापा पड़ें तो हाई तौबा अज तक नहीं हुआ है अज तक नहीं हुआ है अज तक नहीं हुआ है अज आप दो आपके पार्टी के नेता नहाते हैं अजिकेे ँ मेता करेंगर तो तुरङंज दुसरे इमानदार को विपंपड़िया य standards कsehen नहीं होई को वी प्रोवीजन नहीं है बारत कि किसी कानुन में ये परवीजन नहीं है और ये तेहं कौन क्राइब कर रहा है किसे खिलाब प्रमान नहीं है नहीं जुए आप जवाब सुनिया ना आप सबस्थी के प्रवक्ता के पास गया नहीं प्रेम इडिदी पर आप अगर डाल दे रहें मुझे एक पर जांच नहीं होती जब तक आपकी पार्टी जांच नहीं हुई जूट आरूप लगा रहें जांच हुई जांच में जब उसे प्रमान मिलेगा तभी न कारवाई और प्रमान पर अगर आपके पास प्रमान है तो अब अदालत जा सकते हैं जूट आपको धियान होगा जूट आपको अपेशली को स्ने पूरी होने जांच नहीं आपको जूट निए विस्टांछ ने जब बात इसने सवाल पिस्फान में मीनाग्छी जिए क्या सब्सक्राइब कोल स्केम में किसने और किया सुप्रीम कोट ने नेशनल हेराल्ड में पांच हजार करोन की लूट की जांच का आदेश किसने किया मैजिस्ट्रेट कोट ने उस केस को क्वैस्ट होने से मना किसने किया सुप्रीम कोट ने इनके पास प्रमाल है ना या दालत क्यों नहीं जाते ह प्रवक्ता भी हमारे साथ जुड़े हुए है कुलदीब जी बड़ी यह तो साधी सी बात है अगर आपको लग रहा है स्वतेंद्र जैन के साथ गलत हो रहा है अगर आपको लग रहा है कि नई शराब नीती को लेकर कोई घपला हुआ ही नहीं गलत हो रहा है तो कोट का दर्वासा सब के लिए खुला है बार-बार केवल केंद्र सरकार पर आरोप लगा देना यह तो सबसे ईसी टूल बन गया है वे पक्ष का अगर देखिये मिनाक्षी जी पहली बात तो यह कि यह बात यह चुपी नहीं है कि इस प्रकार से एडी और सीबी आई का दूरुपियों भातें द्ना पार्टी की द्वारा देश्मन में किया जाता है अपनी जगह जगह में लेकर सका बराने के लिए उसके सका नहीं बनते सीबी आई किया जाता है मत तरह तरह के अदरा देखिये के आव आदी पार्टी के लगब डेड़ सो निजाओं के ओपर एडी सीबी आई मिलाकर अफायर की गई और कोर्से सब को फटकार मिली उन एमेलेस के खिलाब भी सब तक प्रेश्न कर पाए तो इंदर क्या मसा था केवल उस एमेलेस की या भुखे मंत्री जी की चमी को खराब करना और यह साबित करना कि जैसे भातिंद्रा पार्टी के लोग चोड है इनोड़े देश का थन्रूंगा है उस पर कहा से आवादी पार्टी बाले है इरिवारों पे उजाद अपने का और अगर आज को आगर बात बताएं अगर वाकि में आपकी बातों को कुल दीब जी अगर सच भी मान लो अगर ऐसा है तो फिर सतेंद्र जैन अभीता खिरासत में क्यों है अभी तक उनकी वो रिहा क्यों नहीं हुए वो बेल पर क्यों नहीं आए देखे एक बला अच्छा बला शेर है लश्कर भी तुमारा है सरदार तुमारा है तुम जूट को सचलिक दो अकबार तुमारा है इस दोर के परियादी जाए तो जाए कहां कानून भी तुमारा है पुलिस को आप कहते हैं कि ये केंद्र की पुलिस है आप को कोट को कह दें ये तो केंद्र का कोट है आपको किस पर विश्वास है सर जो बात आप कहेंगे वही सच होगी लेखें मैंने कि कहा हैं कि वह से पहले सकार के काम रोकना सकार के कामों आणना डालना केवल अपनी वहवाई रूपना और अपना चेहरा चंपाने काम आफकर रेंद्र मुदीजी के पास है असरत क के लिए उनको के वाली डर है कैसे यह चीवास है बढ़ते कपो रुखले है इत्का बढ़ किस रही है भई लेकिन आको बढ़ाद हूं नहीं और यह कंदे वाला नहीं है इस देश का होगे रहेगा देश के लोगना है अशीशी मैं मुझे थोड़ा सा मौका और दें, आपके पास आ रही हूं, क्योंकि ED को नेकर बहुत सारे सवाल हैं, मैं बस थोड़ा सा एक छोड़ा सा मौका मुझे और दें, प्रेम शुकला जी, मनला मोधी जी सबसे डरते हैं, वो कॉंग्रस पार्टी से डरते हैं, वो ती आदालत ने पाया कि सत्तेंद्र जैन के खिलाप प्रतम द्रिष्ट्रिया प्रमाणों से आगे के प्रमाण इसलिए उनको जो है बेल नहीं मिल रही है तो यह कहरें कि आदालत भी पिकी हुई है इन्होंने यही आरूप लगा जो शेर सुनाया इन्होंने उसका अर्थ क्या है अदालत भी मिली हुई है अब अदालत पर इनको भरोसा नहीं है जांच एजनसी पर इनको भरोसा नहीं है समिदान पर इनको भरोसा नहीं है कानून पर इनको भरोसा नहीं है अब 21 करोन किसी के यहां से कैश मिल जाए यह कई ED हम भी को टार्गेट कर रही है तो जहां पर कै यह आरोग देखे बार बार के इंद्र फरकार पर लग रहा है कि आप विपक्ष मुक्त भारत चाहते हैं इसले जितनी विपक्षी दल है और टाकतवर विपक्षी दल है वहां पर सब जगे ED, CBI, IT की रेट चल रही है